हेलो फ्रेंड्स, सभी को नमस्कार। आज हम NETExam के लिए Geography विषय में कौन-कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए उसके संदर्भ में वीडियो बना रहे हैं। इसमें हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों बुक्स कवर की जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले हमने एक NETExam के लिए टेस्ट सीरीज़ भी स्टार्ट की है जो कि Geography विषय के लिए है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप वो टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन कर सकते हैं। तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले भौतिक भूगोल अर्थात PhysicalGeography की बुक्स लेते हैं। PhysicalGeography के लिए भौतिक भूगोल हिंदी में भी आती है और इंग्लिश में भी आती है, सविंदर सिंह की। PhysicalGeography इंग्लिश में तो एक ही आती है, हिंदी में ये दो किताब आती है, भौतिक भूगोल और भौतिक भूगोल का स्वरूप। भौतिक भूगोल में थोड़ा सा ऐड ऑन है, भौतिक भूगोल का स्वरूप में थोड़ी सी ग्लोजरी वगैरह एक्स्ट्रा दी हुई है, तो आपको कोई भी एक बुक खरीदनी है, भौतिक भूगोल या भौतिक भूगोल का स्वरूप। और आप भौतिक भूगोल का स्वरूप खरीदें, थोड़ा सा ऐड ऑन वाला एडिशन है, और इंग्लिश में एक ही एडिशन आता है PhysicalGeography का। तो यह मस्ट बुक है, मतलब ज़्यादातर जो पुराने सवाल वगैरह बनाए हुए हैं वो ज़्यादातर इसी बुक पर आधारित है। और PhysicalGeography में चारों ब्रांच कवर हो जाती है, जियोमॉर्फोलॉजी भी कवर हो जाता है, क्लाइमेटोलॉजी भी कवर हो जाता है, ओशिनोग्राफी भी कवर हो जाता है और Geography ऑफ एनवायरनमेंट भी कवर हो जाता है। अगर आप स्पेशलाइज बुक नहीं पढ़ते हैं तो भी चल जाता है, अगर आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर है तो आप उस सारे टॉपिक को साथ में इंटरनेट के साथ में देखते हैं तो चल जाता है। दूसरा पार्ट है PhysicalGeography में, दूसरी मस्ट बुक है जीसी लियोंग की, जो कि आईएएस प्री या आईएएस मेंस में जो Geography सब्जेक्ट में जो एग्ज़ाम देते हैं तो उनके लिए certificate physical and human geography GC Leong, आपने नाम ज़रूर सुना होगा। तो भले ही हिंदी मीडियम हो भले इंग्लिश मीडियम हो, दोनों के पास यह मस्ट बुक है। इसमें लैंड फॉर्म वगैरह, जो वॉल्केनो वगैरह, ऐसी बहुत सारे जो चैप्टर है PhysicalGeography के वो आपको मिल जाएँगे बहुत अच्छे से। और इसके साथ ही अगर आप और डेप्थ में जाना चाहते हैं तो स्टॉलर की बुक आती है इंट्रोड्यूसिंग PhysicalGeography. ये थोड़ी सी हल्की सी महँगी आती है, पर इसमें ज़्यादातर लगभग लगभग 40% डायग्राम दिए हुए हैं, उन डायग्राम के साथ अच्छे से समझाया हुआ है। इंडिया में जो बुक्स आती है वो ज़्यादातर सस्ती आती है और उनमें जो कलर प्रिंट नहीं आता है, क्योंकि यहाँ की ऑडियंस है वो कम खरीद पाती है। पर इस बुक को आप अगर थोड़ा सा मतलब हिंदी मीडियम वाले भी इसको थोड़ा सा देखते हैं तो उस लैंग्वेज बहुत सरल है और डायग्राम के साथ अब उसको पढ़ते हैं तो बहुत अच्छे से समझ में आती है। इसी के साथ PhysicalGeography इन डायग्राम बुक आती है जो कि बेनेट की है। थोड़ा सा इसको रिवाइज किया गया है यहीं के लोकल राइटर के द्वारा। तो ये तो भौतिक भूगोल की मोटे-मोटे तौर पे बुक्स हो गई। इनकी स्पेशलाइज ब्रांच की और दूसरे यूनिट वाइज की बुक्स भी हम देखेंगे। Geography ऑफ इंडिया यूनिट है NETExam में, तो इसके लिए आपके पास कोई भी एक बुक होनी चाहिए, चाहे आपके पास माजिद हुसैन की किताब हो, चाहे आपके पास आर सी तिवारी की किताब हो। आर सी तिवारी की किताब थोड़ा एकेडमिक में ज़्यादा चलती है, और तीसरी डी आर खुल्लर महोदय की भी किताब आ, काम आ जाएगी। तो आपके पास कोई भी एक बुक होनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि तीनों ही ले आओ, ये कोई ज़रूरी नहीं है। साथ ही मैं तो यह सजेस्ट करूँगा कि जो एन सी ई आर टी की क्लास 11 और क्लास ट्वेल्थ में जो इंडिया की बुक चलती है उसको बहुत मतलब पूरे तरीके से पढ़ लेना चाहिए, सारे चैप्टर लाइन टू लाइन आपको पढ़ लेने चाहिए। आ, तो आपकी Geography ऑफ इंडिया का जो कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क है वो आपका क्लियर हो जाएगा। साथ ही अगर और भी कोई बहुत भाई ये जो लेंथी किताबें हैं इनको आप अवॉइड करें, क्योंकि एक ही यूनिट है, तो किसी के पास पेरियार वगैरह है तो वो भी चल जाता है एन सी ई आर टी पेरियार से भी। और Geography ऑफ इंडिया के तो बहुत सारे वीडियो भी अवेलेबल है यूट्यूब पर, तो अगर नहीं भी लेते हैं तो भी चल जाता है। और एन सी ई आर टी से, एन सी ई आर टी मस्ट है इसमें। तो आगे बात करते हैं पहली यूनिट जियोमॉर्फोलॉजी की। जियोमॉर्फोलॉजी में सविंदर सिंह की भी किताब आती है और हिंदी में भी भू आकृति विज्ञान के नाम से सविंदर सिंह की किताब आती है। तो यह किताब सफिशिएंट है अगर आप इसके सारे कॉन्सेप्ट समझ पाते हैं तो। और बाकी और डेप्थ में आप जाना चाहते हैं तो principle principles of geomorphology book आती है विलियम डी थॉर्नबरी की। ये बहुत अच्छी किताब है, बहुत थोड़ा पहले लिखी हुई है पर आज भी ये रिलेवेंट है और इसी पे ही सारी जियोमॉर्फोलॉजी की जो हम बुक बुक्स देखते हैं वो सारी की सारी इस पे बेस्ड होती है, तो आप ये भी खरीद सकते हैं। और सारी जितनी भी किताबें हैं उन सब का जो बाई लिंक है वो मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ और आप कंपेयर करके जहाँ से सस्ती मिल रही है वहाँ से ख़रीद सकते हैं। अगर लोकल सेलर भी कोई बेच रहा है और सस्ता दे रहा है तो वहाँ से ख़रीद लें, वरना अमेज़न से ख़रीद सकते हैं। अमेज़न से अलावा फ्लिपकार्ट से भी आप ख़रीद सकते हैं। मैं सभी जो बुक्स है उनकी जो जो अवेलेबल है अमेज़न वगैरह पे उनकी मैं लिंक भी दे रहा हूँ, वहाँ से भी आप ख़रीद सकते हैं। अगली यूनिट है क्लाइमेटोलॉजी और उसके बाद तीसरी यूनिट आती है ओशिनोग्राफी की। तो क्लाइमेटोलॉजी और ओशिनोग्राफी के लिए वैसे तो क्लाइमेटोलॉजी की किताब और ओशिनोग्राफी की किताब दोनों की सविंदर सिंह की अलग-अलग भी आती है, पर इतना कोई डेप्थ में जाने की ज़रूरत नहीं है। आपका कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है, मतलब अगर थोड़े से पैरा में भी क्लियर हो जाता है तो कोई इतना बड़ा पैरा पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो क्लाइमेटोलॉजी और ओशियनोग्राफी साथ में लें तो आपके लिए थोड़ा इकोनॉमिक रहेगा। तो इंग्लिश में भी आती है climatology and oceanography by Savinder Singh, और हिंदी में भी आती है जलवायु एवं समुद्र विज्ञान। इसके साथ साथ अगर कोई डी एस लाल की भी बुक लेना चाहे तो वो भी इंग्लिश में आती है क्लाइमेटोलॉजी एंड ओशियनोग्राफी, और जलवायु एवं समुद्र विज्ञान डी एस लाल की आती है, उसकी भी मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। तो सविंदर सिंह भी ले सकते हैं और डी एस लाल भी ले सकते हैं, दोनों ले सकते हैं। थोड़ा सा कोई भी सवाल गलत ना हो इस हिसाब से दोनों ले सकते हैं। और ज़्यादातर जो आंकड़े हैं वो सविंदर सिंह के यूज़ किए जाते हैं, कुछ कुछ में डी एस लाल के भी पेपर में आते हैं। इन दो बुक्स से ही ज़्यादातर अपने सवाल आते हैं। अब आप क्लाइमेटोलॉजी में थोड़ा और डेप्थ में जाना चाहते हो तो ज़्यादातर एकेडमिक में जनरल क्लाइमेटोलॉजी चलती है क्रिस फील्ड की, और स्टॉलर की जो किताब थी PhysicalGeography की, उसमें भी क्लाइमेटोलॉजी के अच्छे कॉन्सेप्ट समझाए हुए हैं। और इसके साथ साथ ओशियनोग्राफी में आप डेप्थ में जाना चाहते हैं तो ये जो वर्ल्ड की सबसे बेस्ट बुक कहूँगा मैं, एसेंशियल्स ऑफ ओशियनोग्राफी, ये बहुत ही महंगी किताब है, मतलब इसको एफर्ड कर पाना काफ़ी मुश्किल है। इसका कोई इकोनॉमिक एडिशन आपको मिल जाए तो आप ले सकते हैं, पर इसमें मतलब सारी चीज़ें एकदम क्रिस्टल क्लियर दी हुई है और अच्छे ढंग से समझाई हुई है, ऐसा आपको मतलब कोई और बुक में नहीं मिलेगा। आगे बात करते हैं Geography ऑफ एनवायरनमेंट की। तो Geography ऑफ एनवायरनमेंट की जो फंडामेंटल बिल्डिंग के लिए जो यूजी क्लासेज में यानी स्नातक कक्षाओं में जो चलती है पर्यावरण अध्ययन इराक भरूचा की, और इंग्लिश में भी चलती है environment studies for under graduate courses, ये इराक भरूचा की चलती है। ये एकदम ऐसे थ्योरी टाइप लिखी हुई है जिसमें आपके कॉन्सेप्ट है वो धीरे धीरे बिल्डअप हो जाएंगे कि भाई पर्यावरण को हमें क्यों पढ़ना चाहिए, एकदम जनरल है। इसके अलावा थोड़ा Geography ऑफ एनवायरनमेंट है, इसमें अगर आप बुक्स देखेंगे तो दूसरी बुक्स में पर्यावरण भूगोल आती है सविंदर सिंह की, इंग्लिश में भी आ जाती है EnvironmentalGeography सविंदर सिंह की अगर लेते हैं तो, पर उसकी कोई इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि आप भौतिक भूगोल जो सविंदर सिंह ले रहे हैं तो उसमें वो टॉपिक मिल जाएगा। अब इसका जो डायनामिक एस्पेक्ट है, डायनामिक एस्पेक्ट के लिए आपको लेटेस्ट एडिशन लेना होगा। इंग्लिश के लिए आप शंकर आईएएस के एनवायरनमेंट किताब ले सकते हैं जो कि ज़्यादातर आईएएस के लिए चलती है, और दृष्टि आईएएस की पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी चलती है। हालांकि बहुत सारी गलतियां हैं और ये टेक्स्ट बुक नहीं है, फिर भी मैं सजेस्ट कर रहा हूं क्योंकि एनवायरनमेंट थोड़ा डायनेमिक है और इसको अपडेट करते रहना चाहिए। तो इनके लेटेस्ट एडिशन है वो हर बार हर साल आते रहते हैं, तो आपका कॉन्सेप्ट बिल्डिंग इस पर्यावरण अध्ययन से बन जाएगा, साथ में डायनेमिक ये हो जाएगा, साथ में इंटरनेट का भी सहारा लेना पड़ेगा Geography ऑफ एनवायरनमेंट के लिए। और ये जो मैं पर्यावरण भूगोल की बात कर रहा था जो सविंदर सिंह की आती है, अगर आपको टेक्स्ट बुक चाहिए तो।
आगे हम बात करते हैं पॉपुलेशन Geography की। पहले पॉपुलेशन Geography की एक ही बुक आती थी आरसी चांदना की, एक वॉल्यूम में ही आती थी। अब एक ही किताब के दो पार्ट कर दिए हैं, पार्ट वन और पार्ट टू। पहले में जो थ्योरी टाइप है Geography ऑफ पॉपुलेशन, दूसरे में जो पार्ट है वो है इंडिया के संदर्भ में, यानी कि भारत की जनसंख्या के संदर्भ में दूसरा पार्ट दिया गया है। तो ये हिंदी में भी अवेलेबल है और इंग्लिश में भी अवेलेबल है। हालांकि आपको बुक्स में कुछ चीज़ें आपको निराश करेगी, जैसे कुछ थ्योरीज आपको थोड़ी अच्छी नहीं मिलेगी, पर जो Geography में जो अवेलेबल बुक्स है उनमें सबसे बेस्ट यही है। और ज़्यादातर जो पेपर सेटर होता है उनके सवाल इसी में से होते हैं, पर कुछ ज़्यादा ऐसी थ्योरेटिकल टाइप लिखी हुई है, थोड़ा सा इसको इंटरेस्टिंग बनाया जा सकता था। आगे हम बात करते हैं सेटलमेंट Geography की। तो सेटलमेंट Geography में सबसे बेस्ट बुक आती है अधिवास भूगोल आरसी तिवारी की। पहले ये इंग्लिश में नहीं आती थी और अब ये इंग्लिश में भी आने लग गई है 2020 के बाद से सेटलमेंट Geography. तो आरसी तिवारी ये सबसे बेस्ट बुक है सेटलमेंट Geography की। और आपको अर्बनाइजेशन के लिए, अर्बन Geography के लिए, स्पेशलाइजेशन के लिए किताब चाहिए अलग से, तो इसकी सबसे बेस्ट किताब आती है S C Bansal urban geography, और ये हिंदी में भी उपलब्ध है नगरीय भूगोल। और कुछ जैसे यूनिट में, सेटलमेंट की यूनिट में कुछ डायनेमिक एस्पेक्ट लिए हुए हैं, कुछ नए टॉपिक ऐड ऑन हुए हैं, तो उसके लिए आप के सिद्धार्था की cities, urbanisation and urban systems पढ़ सकते हैं, काफ़ी अच्छी लिखी हुई है वो भी। अब बात, अब आते हैं पॉलिटिकल Geography में। तो राजनीतिक भूगोल के लिए हिंदी में किताब आती है आर डी दीक्षित की और इंग्लिश में आती है आर डी दीक्षित की। इसके साथ साथ हिंदी में आती है हरि मोहन सक्सेना की। मैं यहाँ पे बुक कवर है वो डालना भूल गया। हरि मोहन सक्सेना की बेस्ट बुक है। अगर आप कोई भी पॉलिटिकल Geography एक बुक लें तो हरि मोहन सक्सेना की लें, और दोनों लेना चाहते हो जैसे कि मैं राजनीतिक भूगोल आर डी दीक्षित की भी है मेरे पास और हरिमोहन सक्सेना की है, तो आप दोनों भी ले सकते हैं और एक भी ले सकते हैं। ज़्यादातर जो एग्ज़ाम के जो सवाल है वो हरिमोहन सक्सेना से आते हैं, पर आर डी दीक्षित से भी आते हैं, दोनों से लगभग सवाल आते हैं। अगली जो यूनिट में अपने जो कवर कर रहे हैं वो सोशल एंड कल्चरल Geography. तो सोशल एंड कल्चरल Geography की आप साथ में लें इंग्लिश मीडियम में तो ज्योतिर्मा सेन की अच्छी किताब है। और आप अपनी इसकी कॉन्सेप्चुअल बिल्डिंग बनाना चाहते हैं सोशल Geography की तो एजाजुद्दीन अहमद की किताब काफ़ी बेस्ट है, आप उसमें एक अपना थॉट प्रोसेस बनाना चाहते हैं तो। हिंदी में थोड़ा सा सोशल और कल्चरल Geography में थोड़ा सा किताबों में मतलब थोड़ा सा हमें सेटबैक महसूस होता है, क्योंकि कोई अच्छी किताबें उपलब्ध नहीं है। हालांकि जो ये सामाजिक भूगोल है ये एस डी मौर्य सर की है, अ, ये भी मतलब एक अच्छा प्रयास है, मतलब इस सब्जेक्ट में कोई बुक्स अवेलेबल ही नहीं थी, तो इनकी सामाजिक एवं सांस्कृतिक भूगोल साथ भी आती है, उसका मुझे कवर पेज नहीं मिल पाया, मतलब मेरे पास था, मैंने शायद वो नहीं डाल पाया, तो आप वो साथ वाली भी ले सकते हैं। इसके अलावा जो हिंदी ग्रंथ अकादमी की सांस्कृतिक भूगोल की ये लगभग साठ रुपए की किताब थी, मुनरुद्दीन रिजवी वाली, बहुत इकोनॉमिक था और सवाल भी काफ़ी अच्छे आ जाते थे इससे, बहुत पतली सी किताब थी। पर ये शायद अभी डिसकंटिन्यू कर दी है, आपको कोई ओल्ड, अ, बुक्स मतलब मिल जाए कोई किसी बुक स्टोर पे तो आप लकी होंगे। आगे बात करते हैं हम जियोग्राफिकल थॉट की, तो इसके लिए आपके पास दो किताब होनी चाहिए, एक तो माजिद हुसैन की और आर डी दीक्षित की। दोनों किताब हिंदी में भी उपलब्ध है और इंग्लिश में भी उपलब्ध है। अगली यूनिट की बात करते हैं प्रैक्टिकल Geography की। तो जियोग्राफिकल टेक्निक्स है, उसके लिए बहुत सारा मैटर डाल रखा है, उसमें कोई भी एक बुक उसको कवर कर ही नहीं सकती। तो इसके लिए जैसे हिंदी में है प्रायोगिक भूगोल जेपी शर्मा की, तो ये काफ़ी अच्छी किताब है। और इंग्लिश में जाएंगे तो एलिमेंट्स ऑफ प्रैक्टिकल Geography, ये काफ़ी कंसाइज वे में लिखी हुई आर एल सिंह की और राणा पी बी सिंह की, बहुत अच्छी बुक है, मतलब इंग्लिश वाली भी बहुत अच्छी किताब है और जेपी शर्मा हिंदी में भी, अ, अलग से मतलब अच्छी किताब है। दोनों मतलब अपने अपने लैंग्वेज में अवेलेबल है, इंग्लिश वाली ये इंग्लिश में अवेलेबल है, ये हिंदी में अवेलेबल है, दोनों दूसरी लैंग्वेज में अवेलेबल नहीं है। अब इसके साथ आप कुछ और पढ़ना चाहते हैं जैसे कि जी आई एस के लिए तो चैंग ले सकते हैं, अ, और कार्टोग्राफी के लिए भी और बुक्स आती है, पर इतना मैं नहीं समझता कि आप इतना पढ़ पाएंगे। इससे अच्छा ये है कि इलेवेंथ की प्रैक्टिकल की किताब एन सी ई आर टी की, ट्वेल्थ की एन सी ई आर टी किताब, साथ में ये जो प्रायोगिक भूगोल या प्रैक्टिकल Geography जो भी आपका मीडियम है वो ले सकते हैं। और उसमें जैसे आपके जियो स्पेशियल टेक्निक है, जी आई एस भी कवर हो जाएगा, रिमोट सेंसिंग भी कवर हो जाएगा इलेवंथ और ट्वेल्थ वाली से, तो वो सफिशियंट है। अगर अब उसके साथ क्या है, प्रैक्टिकल नॉलेज की रिक्वायरमेंट होती है, किताबों से ज्ञान कोई पूरा नहीं होता है, क्योंकि अगर आपने किया है कोई प्रैक्टिकल तो वो आसानी से हो जाता है। जैसे आप कोई जी आई एस का सॉफ्टवेयर चला रहे हैं, तो अब चैंग मैंने कोई पढ़ी ही नहीं है, तो अभी जी आई एस सॉफ्टवेयर चला रहा हूँ तो सारे जो ऑपरेशंस है वो आसानी से उसके संबंध में कोई भी सवाल आता है तो कर सकते हैं। और जैसे स्टैटिकल Geography है, इसकी भी अलवी की किताब अच्छी आती है, असलम महमूद की अच्छी आती है, पर कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इनको लें। आप इसके संबंध में भाई Geography में इनका क्या क्या यूज है कोई भी स्टैटिकल मेथड का वो कर सकते हैं। बाकी भले ही आपकी पुरानी किताबें, भले ही नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं कहीं पे भी स्टैटिक्स का मेथड है तो आप वहाँ से अपना प्रैक्टिस करके उसको, अ, कंप्लीट कर सकते हैं स्टैटिक्स वाला। कार्टोग्राफी तो इन दोनों में अच्छी है ही, जेपी शर्मा में बहुत अच्छी है, और जी आई एस आपका इलेवन ट्वेल्थ वाली किताब से कवर हो जाएगा, रिमोट सेंसिंग भी इलेवन ट्वेल्थ वाली किताब से कवर हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं ट्रांसपोर्ट Geography के लिए बुक्स की। तो ट्रांसपोर्ट Geography की जो अच्छी बुक है वो है हरिमोहन सक्सेना की, और इसमें भी आपको दो चैप्टर ही काम के हैं जो syllabus के अकॉर्डिंग हैं, बाकी वाले एक्स्ट्रा मटेरियल है। तो दो चैप्टर आप किसी लाइब्रेरी से एक्सेस कर सकते हैं इस किताब को, या फिर किसी फ्रेंड के पास है तो वहाँ उससे लेके अपने नोट्स बना के वापस दे सकते हैं। और हिंदी में कोई भी अच्छी किताब पहले अवेलेबल नहीं थी, वर्तमान में एक हिंदी ग्रंथ अकादमी ने निकाली है, डॉक्टर अखिलेश वैष्णव। हालांकि मैं इसको नहीं पढ़ पाया हूँ, पर मतलब सुना है इस, इसने काफ़ी कवर किया है और ये अच्छी बिक्री हिंदी में एकमात्र किताब ही है अखिलेश वैष्णव। तो इन किताबों के मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। साथ ही अगली जो आ, हमारी जो सब्जेक्ट है वो है रीजनल प्लानिंग। रीजनल प्लानिंग की रीजनल प्लानिंग के लिए हालांकि आपको थोड़ी बुक्स की कमी महसूस होती है, पर आर सी चांदना की जो रीजनल प्लानिंग एंड डेवलपमेंट की किताब है, हालांकि बहुत ही लेंथी लिखी हुई है और बहुत ही थ्योरेटिकल लिखी हुई है, थोड़ा सा और डायग्राम और थोड़े फ्लो चार्ट वगैरह यूज होते तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगती। और कुछ थ्योरीज है वो भी बहुत कम डाली हुई है, जबकि रीजनल प्लानिंग की थ्योरी पे ज़्यादा महत्व दिया जाना चाहिए था। तो इसकी हिंदी में भी अवेलेबल है, इंग्लिश में भी अवेलेबल है। कुछ प्रिंसिपल्स मिल जाएंगे, कुछ टेक्निक्स इसमें मिल जाएगी। तो ये भी मस्ट बुक है अगर आप रीजनल प्लानिंग की लेना चाहते हैं कोई भी बुक, एकमात्र बुक में यही बुक होगी, बाकी वाले आपको इंटरनेट से ही एक्सेस करने पड़ेंगे कुछ थ्योरीज वगैरह। इसके अलावा बात करते हैं कृषि भूगोल की, एग्रीकल्चरल Geography की। तो एग्रीकल्चरल Geography की अगर आप कोई एक बुक ले रहे हैं तो आप माजिद हुसैन ले सकते हैं, वो हिंदी में भी अवेलेबल है और इंग्लिश में भी अवेलेबल है। साथ ही हिंदी में एक अच्छी किताब और है, आप माजिद हुसैन नहीं लेके अगर शर्मा एंड भारद्वाज लेते हैं तो बेटर है। मतलब ये राजस्थान के है शर्मा ऑथर, तो इन्होंने लगभग 1980 में टाइपोलॉजी वगैरह में जो योगदान दिया था, तो ये तब के ऑथर हैं तो बहुत अच्छे हैं मतलब। तो कृषि भूगोल ये अच्छी किताब है। और आप क्लासिक बुक देखना चाहें तो सफ़ी की एग्रीकल्चर Geography है, ये आपको ई बुक के रूप में मिलेगी, पर बहुत ही अच्छी लिखी हुई है, इंग्लिश में है। अब आ, अब आते हैं इकोनॉमिक Geography में। इकोनॉमिक Geography में आप रूपा मेड सिंपल की ये बुक है, भले हिंदी मीडियम हो और इंग्लिश मीडियम हो, इन दोनों के लिए जो मस्ट बुक है उसमें रूपा मेड सिंपल लगभग दो सौ रुपये की किताब आती है, ये ज़रूर होनी चाहिए। इसमें बहुत सारे, भले एग्रीकल्चर Geography है, भले अर्बन Geography है, जैसे कि ये सेक्टर मॉडल बनाया हुआ है कवर पे, और बहुत सारी इंडस्ट्रियल थ्योरियाँ वगैरह सारी मतलब एकदम एक एक पेज में समझाई हुई है, एकदम क्रिस्टल क्लियर वे में। और साथ में अगर आपको अब इकोनॉमिक Geography में थोड़ा सा आपको निराश होना पड़ेगा, बुक्स में कोई अच्छी इतनी बुक्स है नहीं, जैसे ये सुरेंद्र सिंह और जितेंद्र सर की एक ये बुक है ह्यूमन एंड इकोनॉमिक Geography. ये कुछ जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी के syllabus के अकॉर्डिंग थोड़ी चलती है, तो इसमें काफ़ी चीज़ें मिल जाएगी, तो ये सफिशिएंट है इंग्लिश के हिसाब से अगर ये लेते हैं और इसका लेटेस्ट एडिशन ले लेते हैं। और कुछ अब जैसे आपको भले ही मिनरल्स होते हैं, resources होते हैं, तो उनके डेटा आपको लेटेस्ट अपडेट ही रहना पड़ेगा। अगर पुरानी किताब है तो नए डेटा का एड ऑन करते रहना पड़ेगा, भले ही फॉरेस्ट रिपोर्ट हो, भले ही मिनरल्स में किसी देश का कौन सा स्थान है, तो इनमें अपडेट रहना पड़ेगा। हिंदी में आप लें तो ये एस डी मौर्य की आर्थिक भूगोल मिल जाएगी, कोई और भी किताब है तो भी चलेगी, आपको डेटा तो ऐड ऑन करने पड़ेंगे। तो कोई इतनी दूसरी किताबें इतनी अच्छी नहीं है इकोनॉमिक Geography में। इसके अलावा आपके पास एन सी ई आर टी की जो एलेवंथ की तीन किताब आती है, एक PhysicalGeography के प्रिंसिपल्स वाली किताब आती है, दूसरा ट्वेल्थ में HumanGeography के प्रिंसिपल वाली आती है, और साथ ही भारत के भूगोल का पार्ट फर्स्ट उसमें आती है एलेवंथ में, और ट्वेल्थ में भारत के भूगोल का पार्ट टू आती है। और इसके साथ ही प्रैक्टिकल में एलेवंथ की आती है और प्रैक्टिकल में ट्वेल्थ की आती है। मतलब टोटल छः किताबें आपके पास होनी चाहिए एन सी ई आर टी की, और ये सारी लाइन टू लाइन आपके पढ़ी हुई होनी चाहिए, सारी समझी हुई होनी चाहिए। ये बहुत ही मतलब एसेंशियल कंटेंट है। तो जैसे जी सी लियोंग हुई, रूपा मेड सिंपल हुई, एन सी ई आर टी हुई, तो ये तो मस्ट है। इसके साथ साथ सविंदर सिंह की किताब जो PhysicalGeography पूरा कवर कर रही है। इसके साथ साथ आप ह्यूमन, अगर HumanGeography में अलग अलग किताबें नहीं ले रहे हैं तो एक आध किताब भले HumanGeography या मानव भूगोल माजिद हुसैन की ले सकते हैं, पर आपको थोड़ा और पढ़ना होगा, इंटरनेट का सहारा लेना होगा। आ, सभी को thanks. और आ, साथ ही आप बुक्स के अलावा आ, हमारी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, और बुक्स को अगर लिंक के माध्यम से ख़रीदते हैं तो इससे आ, मुझे भी कुछ फ़ायदा होगा। Thank you.